नमस्कार, पर्दाफाश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनाली। उत्तर प्रदेश जो कभी गुंडा राज के लिए जाना जाता था, उसे अपराध मुक्त करने का बीड़ा उठा चुके हैं राज्य के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। सरकार के आदेश के बाद राज्य से छोटे मोटे गुंडे मवाली समेत राज्य के बड़े माफियाओं पर भी लगातार शिकंजा कसा जा रहा है। एक तरफ सालों तक UP में माफिया राज चला चुके अतीक अहमद और मुख्तार अंसारी के गैंग को कमजोर किया जा रहा है, तो दूसरी तरफ अदालत भी इनके गुनाहों के लिए सजा मुकर्रर कर रही है। अतीक अहमद को उमेश पाल हत्याकांड मामले में उम्र कैद के बाद Sabarmati Jail भेज दिया गया। अब वो कैदी नंबर सत्रह हजार बावन के नाम से जाना जाता था। अब वो कैदी नंबर सत्रह हजार बावन के नाम से जाना जाता है। तो वहीं अगली बारी हो सकती है मुख्तार अंसारी की, क्योंकि अब मुख्तार की कुंडली खुल गई है। सीएम योगी के हाथ में मुख्तार का पूरा खाका तैयार है, जिसमें हत्याकांड के साथ साथ अपहरण और अवैध निर्माण का पूरा रिकॉर्ड है। तो आज पर्दा उठाएंगे मुख्तार के गुनाहों से और सीएम योगी के पूरे प्लान से। उत्तर प्रदेश जो कभी गुंडा राज के लिए जाना जाता था, उसे अपराध मुक्त कराने का बीड़ा सीएम योगी ने उठाया है। राज्य के छोटे मोटे गुंडे मवाली तो ठीक, लेकिन अब माफियाओं पर भी हंटर चल रहा है। एक तरफ सालों तक UP में माफिया राज चला चुका अतीक अहमद और मुख्तार की गैंग को कमजोर किया जा रहा है, तो वहीं कोर्ट भी इनके ऊपर हंटर चला रही है। अतीक अहमद को उमेश पाल हत्याकांड मामले में उम्र कैद के बाद Sabarmati Jail भेज दिया गया, तो वहीं अगली बारी मुख्तार अंसारी की है। अतीक अहमद ने जिस तरह उमेश पाल की हत्या को अंजाम दिया था, उसी तरह मुख्तार अंसारी पर भी कृष्णानंद राय की हत्या के आरोप है। मुख्तार अंसारी पिछले तेरह साल से जेल में है और उन पर एक दो नहीं बल्कि चालीस से ज्यादा मामले दर्ज हैं। लेकिन जिस गुनाह की बात हम कर रहे हैं वो जल्द ही माफिया मुख्तार के लिए बड़ी मुसीबत बन सकता है। कृष्णानंद राय हत्या मामले में साल दो हज़ार बारह में गाजीपुर के एमपी एमएलए कोर्ट ने गैंगस्टर एक्ट के तहत शुरू हुए ट्रायल पर सुनवाई पूरी की। इस केस में मुख्तार अंसारी, भाई अफजल अंसारी आरोपी हैं। पंद्रह अप्रैल यानी ठीक पंद्रह दिन बाद इस पर अदालत अपना फैसला सुनाएगी। कृष्णानंद राय हत्याकांड भी बिल्कुल राजूपाल हत्याकांड की तरह ही चुनावी रंजिश और गुंडागर्दी का नतीजा है। बस फर्क इतना है कि राजू पाल और उमेश पाल को अतीक अहमद ने मरवाया, जबकि कृष्णानंद की हत्या के आरोपी मुख्तार अंसारी हैं। पहले जान लीजिए कौन थे कृष्णानंद राय। ये कहानी शुरू होती है UP के 2002 विधानसभा चुनाव से। कृष्णानंद राय मोहम्मदाबाद सीट के लिए बीजेपी के विधायक थे। इस सीट पर मुख्तार का भाई अफजाल अंसारी भी लड़ रहा था। इस सीट पर सालों से मुख्तार के परिवार का कब्जा था, लेकिन उस विधानसभा चुनाव में बीजेपी विधायक कृष्णानंद राय ने अफजाल अंसारी को मात दे दी थी। भाई की हार मुख्तार अंसारी को बर्दाश्त नहीं हुई। जनता ने जो फैसला दिया वो UP के इस माफिया को पसंद नहीं आया। साल 2005 की बात है। 29 नवंबर के दिन कृष्णानंद राय अपने काफिले के साथ गाजीपुर से लौट रहे थे। वहां उन्होंने एक लोकल क्रिकेटर टूर्नामेंट का उद्घाटन किया। वापस लौटते हुए उनका काफिला बसनिया चिट्ठी के पास पहुंचा, जहां हमलावर पहले से घात लगाकर बैठे थे। बीजेपी विधायक के काफिले पर ए के फोर्टी सेवन से 500 राउंड फायरिंग हुई। कृष्णानंद और उनके साथ चल रहे सात लोगों को गोलियों से भुन डाला गया। इस हत्याकांड से उत्तर प्रदेश ही नहीं बल्कि पूरा देश दहल गया था। उस वक्त मुख्तार जेल में बंद था। दरअसल कुछ दिन पहले ही मुख्तार पर मऊ में हिंसा भड़काने के आरोप लगे थे और फिर मुख्तार ने खुद सरेंडर कर दिया था। इसके बाद मुख्तार को जेल भेजा गया। कहते हैं ये पूरा मुख्तार अंसारी की प्लानिंग का एक हिस्सा था। जेल में बैठकर मुख्तार ने लिखी थी कृष्णानंद राय की हत्या की स्क्रिप्ट। मुख्तार के कहने पर ही उसके शार्प शूटर मुन्ना बजरंगी और अतीक उर रहमान ने कृष्णानंद की हत्या करवाई थी। इसी मामले में अब ठीक पंद्रह दिन बाद कोर्ट अपना फैसला सुनाएगा। इससे पहले अतीक अहमद के साम्राज्य को सीएम योगी ने पूरी तरह खत्म करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रखा है। कहते हैं वक्त हमेशा बदलता रहता है, लेकिन 40 सालों तक उत्तर प्रदेश के माफिया डॉन अतीक अहमद ने वक्त को थाम लिया। वो एक के बाद एक गुनाह करता गया और कोई इसका कुछ नहीं बिगाड़ पाया। वजह थी राजनीतिक संरक्षण। अतीक अहमद पर 17 साल की उम्र में पहली बार हत्या के आरोप लगे। ये उसका पहला गुनाह था जिसकी उसको कभी सजा नहीं मिली। वो जान चुका था कि अगर वो राजनीति का सफेद चोला पहन लेगा तो वो आसानी से अपने काले कारनामों को छुपा पाएगा। अपराध बढ़ रहे थे, राजनीति में भी कद बढ़ना जरूरी था। इसके लिए जरूरी था किसी बड़ी पार्टी के साथ जुड़ना। तो फिर क्या था, अपने क्राइम के लिस्ट को छुपाने के लिए इस माफिया को साथ मिला समाजवादी पार्टी का। प्रयागराज में अतीक की तूती बोले लगी। मुलायम सिंह के बेहद करीब अतीक को फूलपुर सीट से सपा का टिकट मिला। बस अब तो इसकी ताकत कई गुना बढ़ चुकी थी। अतीक और उसके गैंग की गुंडागर्दी बढ़ती जा रही थी। प्रशासन उसके इशारों पर काम करता था। किसी को डराना, धमकाना, मारना, हत्या करना अतीक और उसके गुर्गे के लिए छोटी मोटी बात थी। कहते हैं ना, जब सैया भयो कोतवाल तो डर काहे का। बस यही चल रहा था उत्तर प्रदेश में। सरकार थी समाजवादी पार्टी की और मजे कर रहा था माफिया अतीक अहमद। अतीक अहमद ने दिन दिहाड़े बीएसपी नेता राजूपाल की हत्या करवा दी, लेकिन फिर भी उसका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाया क्योंकि सरकार थी सपा की। सालों तक ये सिलसिला ऐसे ही चलता रहा। अतीक सालों तक पुलिस और प्रशासन को अपनी जेब में रखकर घूमता रहा। हालांकि कुछ सालों के लिए जब बीएसपी की सरकार बनी तो अतीक के लिए थोड़ी मुश्किल हो गई, लेकिन एक बार फिर समाजवादी पार्टी सत्ता में आई और फिर इस माफिया की वही गुंडागर्दी शुरू हुई। अतीक को लगता था कि वक्त कभी नहीं बदलेगा, लेकिन साल 2017 में राज्य में योगी आदित्यनाथ की सरकार बनी तो अतीक और उसके गुंडों को राजनीतिक संरक्षण मिलना बंद हो गया। इस माफिया का वो वक्त शुरू हो गया जिसकी कल्पना इसने कभी नहीं की थी। अतीक को उसके गुनाहों के लिए जेल में बंद कर दिया गया, लेकिन अतीक और उसके परिवार का राजनीतिक मोहभंग नहीं हुआ। साल 2021 में जेल में बैठे-बैठे ही अतीक ने असदुद्दीन ओवैसी के साथ रिश्ता बनाया। अतीक का बड़ा बेटा अली और अतीक की पत्नी शाइस्ता परवीन ने ओवैसी की पार्टी एआईएमआईएम की सदस्यता ले ली। ये लोग UP में मुस्लिम कार्ड खेलना चाह रहे थे। ओवैसी ने 100 सीटों पर चुनाव लड़ने की घोषणा भी कर डाली। अतीक अहमद का नया दाव था। अतीक के बड़े बेटे अली ने प्रयागराज में एक मंच के दौरान शेरो शायरी करके आपत्तिजनक भाषण भी दिया था, जिसके बाद उसके खिलाफ धार्मिक भावनाएं भड़काकर सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने का केस दर्ज हुआ। अतीक अहमद की राजनीतिक लालसा यहां खत्म नहीं हुई। इसी साल अतीक की पत्नी शाइस्ता ने मायावती की बहुजन समाज पार्टी का दामन थाम लिया। वैसे रिश्ता ज्यादा लंबा नहीं चला। खबरें आई कि शाइस्ता को बीएसपी से हटा दिया गया। थोड़े समय के लिए ही सही, राजनीतिक फायदों के लिए मायावती ने अतीक के साथ अपने पिछले बैर भुला दिए और अतीक तो हमेशा से ही अपने अपराधों को छुपाने के लिए किसी ना किसी राजनीतिक पार्टी का संरक्षण ढूंढता रहता था। खैर, ये सब तब तक शायद आसान था, लेकिन अब ऐसा नहीं है।
खासकर तब तक जब तक उत्तर प्रदेश में बीजेपी की सरकार है। फिलहाल अतीक अहमद को उमेश पाल हत्याकांड के लिए तो उम्र कैद की सजा मिल गई है। अब देखना यह है कि उसके बाकी गुनाहों के लिए क्या सजा मुकर्रर होती है। अब एक तरफ अतीक को उम्र कैद मिली तो वहीं मुख्तार की नींद उड़ी। ये बाहुबली योगी के नाम से भी कांप उठ रहे हैं। पर्दाफाश में आज के लिए इतना ही। देखते रहिए capital TV uttar pradesh. नमस्कार।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप तक हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे। आप अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। हमारे साथ जुड़ने के लिए शुक्रिया।